अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। The topic of our today's presentation is scoring and interpretation of 16 personality factor. आज हमारा 16 Personality factor का जो है वो लास्ट लेक्चर है, ठीक है। सो इसको स्टार्ट करते हैं। आज हम scoring और इंटरप्रिटेशन को जो है डिस्कस करेंगे। So let's begin. Scoring कैसे की जाती है 16 Personality factor questionnaire की, ठीक है। अब जो 16 Personality factor आया जो स्केल है, ठीक है, उसके जो स्कोर्स हैं वो आपके प्रेजेंट होते हैं 10 पॉइंट स्केल के ऊपर, ठीक है। आपके पास जो है वो एक 10 पॉइंट स्केल होता है, ठीक है, जिसको हम स्टैंडर्ड 10 पॉइंट स्केल भी कहते हैं, ठीक है। अब स्टैंडर्ड 10 पॉइंट स्केल क्या है, सबसे पहले आपको ये चीज़ समझनी है, ठीक है। अब मैंने नीचे एक एग्जाम्पल दी हुई है, जैसे डब्ल्यू मीन्स वार्मथ को मैंने जो है वो शॉर्टली लिखा हुआ है, ठीक है। इसका कोड ए होता है, लेकिन मैंने आपको एज ए एग्जाम्पल जो है स्टैंडर्ड 10 पॉइंट स्केल को समझाने के लिए जो है ये एग्जाम्पल लिखी है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे जो है वो 10 स्कोर्स मेंशन किए हैं, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है। अब क्या होता है, जो 16 Personality factor जो क्वेश्चन है उसमें आपके पास टोटल 16 ट्रेट्स होते हैं, ठीक है। अब ईच ट्रेट के लिए आपके पास जो है वो एक अलग जो है वो स्टैंडर्ड 10 पॉइंट स्केल होता है, ठीक है। अलग से मुराद ये नहीं है कि एक स्केल वार्मथ का आपके पास बिल्कुल ही अलग है, ठीक है, फिर आप दूसरा स्केल लेके आओगे, फिर आप तीसरा लेके आओगे, ठीक है, ऐसे नहीं होता। एक पूरा पेपर होता है, उसके ऊपर ये तमाम स्केल जो है वो मौजूद होते हैं, ठीक है। अब वार्मथ के लिए क्या है, मतलब आपके पास 1 टू 10 scoring होती है, ठीक है, मतलब, अ, 1 से 10 तक के बीच में जो है वो आप वार्मथ के लिए स्कोर करते हो, ठीक है। जैसे अगर मैं कहूँ कि अगर वार्मथ पे जो है अगर इंडिविजुअल का स्कोर जो है वो लो आता है, it means वो बंदा क्या है, रिजर्व्ड है, ठीक है, फॉर्मेट है, डिस्टेंट है, ठीक है। अगर वार्म में जो है वो स्कोर हाई आता है, it means वो बंदा जो है वो वार्म है, सॉफ्ट हार्टेड है, जेनरस है, केयरिंग है, ठीक है। तो ये स्केल जो है ये आपके पास इसके थ्रू जो है वो आप पीएफ की हर ट्रेट की जो है वो अलग-अलग scoring की जाती है, ठीक है। जैसे वार्मथ की अलग scoring होगी, ठीक है, 1 से 10 तक कोई स्कोर वो बंदा जो है अचीव करेगा। इसी तरह जो सेकंड ट्रेट है रीजनिंग है, ठीक है, उसमें भी आपके पास 1 टू 10 स्कोर होगा, उसमें से भी इंडिविजुअल जो है स्कोर अचीव करेगा, ठीक है। इस तरह आपके पास स्कोर एक रॉ स्कोर आ जाता है, ठीक है। फिर the standard 10 point scale has a mean of 5.5 and a standard deviation of 2, ठीक है। अब जो स्टैंडर्ड 10 पॉइंट स्केल है, ठीक है, ईच स्केल का जो है वो मीन होता है 5.5 और स्टैंडर्ड डेविएशन होता है 2, ठीक है। अच्छा, scores with scores below 4 considered low and scores above 7 considered high, ठीक है। जैसे अगर हम वार्मथ की एग्जाम्पल पे वापस जाएं तो 1 टू 10 आपके पास जो है वो scoring है, ठीक है। अगर कोई इंडिविजुअल 3 स्कोर करता है या बिलो 3 स्कोर करता है, it means वो लो स्कोर की कैटेगरी में फॉल कर रहा है, ठीक है। हम उसको क्या कहेंगे कि आप के अंदर जो है वार्म, आप रिजर्व्ड हो, ठीक है, आप डिस्टेंट हो, आप फॉर्मेट हो, ठीक है। अगर थ्री या थ्री से बिलो स्कोर करता है, ठीक है, तो मतलब वो ट्रेट जो है वो उसके अंदर उसका जो लेवल है वो लो है, ठीक है। और अगर इंडिविजुअल जो है वो फोर या फोर से अबव उसके अंदर अचीव करता है उस वार्मथ ट्रेट के अंदर, अगर फोर या seven, four to seven score achieve करता है, इट मीन्स कि उसके अंदर जो वार्मथ का जो लेवल है वो उसके अंदर हाई है, ठीक है। और अगर फोर और सेवन के बिटवीन में इट मीन्स वो न्यूट्रल है, ठीक है। The standard ten scale are bipolar, meaning that each end of the scale has a distinct definition and meaning. ठीक है, अब स्टैंडर्ड टेन पॉइंट स्केल जो है वो क्या होता है, बायपोलर होता है, मतलब इसके दो पोल्स होते हैं। ये मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पे एरो के थ्रू बताना चाहा है कि किस तरह का, मतलब बायपोलर की मीनिंग क्या है, ठीक है। जैसे आपके पास एक ए पोल है और एक बी है, ठीक है, एक ए पॉइंट है और एक बी पॉइंट है, तो ए क्या है आपके पास वन पोल है और ये जो बी है दो सेकंड वाला पोल है, ठीक है। तो इसको कहा जाता है बाय मीन्स होता है टू, ठीक है, टू पोल्स, ठीक है। अब जो स्टैंडर्ड टेन पॉइंट स्केल है उसके ए पे, मतलब जो फर्स्ट पोल है, ठीक है, और जो है वो सेकंड पोल है, फर्स्ट पोल पे जो है मीनिंग डिफरेंट होगी। जैसे अगर आपका वार्मथ ट्रेट है, ठीक है, तो उसके दो पोल्स होंगे आपके पास, ठीक है, एक ए है एक बी है। फॉर एग्जांपल आप सपोज करो कि जो ए है वहाँ पे आपका लो स्कोर बता रहा है, ठीक है, और जो बी है वो आपका हाई स्कोर बता रहा है, ठीक है। अगर इंडिविजुअल, तो इट मीन्स के जो स्टैंडर्ड टेन पॉइंट स्केल होता है उसके दोनों पोल्स पे जो है उस पर्टिकुलर ट्रेट की जो मीनिंग है और उसकी जो डेफिनेशन है वो डिफरेंट हो जाती है। कैसे? जैसे अगर वार्मथ है तो अगर हमने जैसे कंसिडर किया कि ए पे क्या है, लो स्कोर है, ठीक है, तो इसका मतलब अगर ए पे आ रहा है तो वो बंदा क्या है, डिस्टेंट है, फॉर्मेट है, ठीक है। अगर हम सॉरी रीजनिंग की अगर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है, फैक्टर टू की एग्जाम्पल ले लेते हैं, आप कहेंगे कि बार बार मैं एक ही एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो हम रीजनिंग की ले लेते हैं। तो अगर ए पे आता है मतलब लो लेवल है, ठीक है, मतलब उसके अंदर जो है वो न्यू इन्फॉर्मेशन को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है, ठीक है, उसकी जो रीजनिंग है, ठीक है, उसकी जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ हैं वो इतनी ज़्यादा हाई नहीं है, ठीक है, लो है। और अगर बी पे आता है तो वो ट्रेट क्या है, वो उसकी मीनिंग बदल जाती है, ठीक है। मतलब रीजनिंग बी पे क्या कहेगी, वो कहेगी कि इंडिविजुअल जो है उसके अंदर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, वो न्यू इन्फॉर्मेशन को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है, वर्बल और मैथमेटिकल जो टास्क है या जो प्रॉब्लम्स हैं उसको क्विकली सॉल्व कर लेता है, ठीक है। तो ये आपके पास स्टैंडर्ड टेन पॉइंट स्केल की बायपोलर को हम इस तरह जो है अंडरस्टैंड करते हैं। Because bipolar scales are designated with high or low for each factor, a high score should not be considered to reflect a positive personality characteristic and a low score should not be considered to reflect a negative personality characteristic.
ठीक है, अब जैसे हमने देखा कि बायपोलर स्केल पे क्या है, दो पोल्स हैं, दोनों पोल्स पे उस एक पर्टिकुलर ट्रेट की क्या है, मीनिंग डिफरेंट हो जाती है, ठीक है। एक पर्टिकुलर ट्रेट का जो बायपोलर स्केल है उसका स्कोर जो है अगर वो हाई पे आ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस बंदे की पर्सनैलिटी जो है वो पॉजिटिव है, ठीक है। और अगर लो पे आ रहा है, उसका स्कोर जो है वो बायपोलर स्केल के लो पे आ रहा है, ठीक है, उस पर्टिकुलर ट्रेट में, तो हम ये नहीं कह सकते कि उसकी जो पर्सनैलिटी है वो नेगेटिव है, ठीक है, हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि हम क्या करेंगे, हम पहले जो है वो रॉ स्कोर्स निकालते हैं, उसके बाद जो है इन सबको हम एवेलुएट करते हैं, फिर जाके हम अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है वो इंटरप्रीट करते हैं, ठीक है। So that was about the scoring. Next हमारे पास है interpretation. Interpretation of 16 personality factor questionnaire. Cattell और Sugar provided 6 steps that outline how they recommend interpreting the results of the 16 personality factor questionnaire. ठीक है, कैटल और इनके एक कुलीग थे शुगर, जिन्होंने इंटरप्रिटेशन के लिए 6 स्टेप्स जो है वो फॉर्मुलेट किए हैं, प्रोवाइड किए हैं, जिसमें फर्स्ट है हमारे पास consider the context of the assessment. ठीक है, सबसे पहले हमने क्या करना है, जो आपका काउंसलर है, साइकेट्रिस्ट है या साइकोलॉजिस्ट है, ठीक है, पर्सनोलॉजिस्ट है, उसको असेसमेंट का कॉन्टेक्स्ट जो है वो कंसीडर करना है, ठीक है। फॉर सपोज अगर कोई साइकोलॉजिस्ट जो है वो ये जानना चाहता है कि इस बंदे में कौन सा साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मतलब वो क्लिनिकल पर्पस के तौर पे जो है वो इस टेस्ट को यूज़ करना चाहता है, ठीक है, तो उसका कॉन्टेक्स्ट क्या होगा असेसमेंट का, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर को असेस करना, ठीक है। अगर कोई पर्सनोलॉजिस्ट है वो ये जानना चाहता है कि इसकी पर्सनैलिटी कैसी है, ठीक है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है, तो उसका जो है असेसमेंट का कॉन्टेक्स्ट जो है वो डिफरेंट होगा। तो सबसे पहले क्या है, हम जो असेसमेंट का कॉन्टेक्स्ट है वो कंसीडर करते हैं, ठीक है। Second, evaluate the response style indexes by first checking responses on factor B and then looking at the scores of the infrequency, impression management and acquiescence scales. Second step में जो है वो हम जो आपका क्लाइंट है, जो आपका एग्जामिनी है, उसके रिस्पॉन्स स्टाइल इंडेक्स को एवेलुएट करते हैं कि उसने जो रिस्पॉन्सेज दिए हैं, ठीक है, उसने अपने कॉन्शियस अवेयरनेस में था, ठीक है, जब उसने वो रिस्पॉन्स किए हैं, ठीक है, तो वो अपनी फुल अटेंशन थी उसके ऊपर, अवेयर था उस वक्त, ठीक है, या उसने रैंडमली तो कहीं आंसर पे टिक नहीं कर दिया है, ठीक है, हमें इस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है। तो हम अपने क्लाइंट के जो है वो रिस्पॉन्सिव इंडेक्स को जो है वो एवेलुएट करते हैं, उसको हम असेस कर रहे होते हैं, ठीक है। अब ये जो एवेलुएशन है ये हम फैक्टर बी से स्टार्ट करते हैं, मतलब रीजनिंग से जो है ये एवेलुएशन स्टार्ट की जाती है, और फिर हम जो है वो स्कोर्स की इनफ्रीक्वेंसी को चेक करते हैं कि कहीं उसने स्कोर्स को जो है वो कैसे मार्क किया है, ठीक है। जैसे ऐसे होता है ना, मतलब जब हमसे भी सर्वे करवाया जाता है तो ऐसा होता था अगर हम बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हुए हुए हों, ठीक है, या गर्मी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और उस वक्त कोई हमसे जो है वो फॉर्म फिल करवाता है, फॉर्म भी मतलब उसमें भी फिफ्टी आइटम्स हैं, ठीक है। तो हम क्या करते थे कि स्टार्टिंग के जो है वो फाइव क्वेश्चंस के ऊपर जो है वो अगर one scoring one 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 कर देते थे तो फिर बाद में दो पे जो है मतलब हम कॉन्शियसली या हम फोकस करके या उस आइटम को अच्छी तरह पढ़ के, ठीक है, वैसे नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को देखा जाता है कि जो आपका जो रिस्पॉन्सर है, ठीक है, आपका जो क्लाइंट है, उसने जो रिस्पॉन्सेस किए हैं उसका स्टाइल क्या है, ठीक है। तो सेकंड स्टेप में हम ये चीज़ एवेलुएट कर रहे होते हैं, उसके स्टाइल को, उसके रिस्पॉन्स स्टाइल को हम एवेलुएट करते हैं। थर्ड में evaluate the global scales scores. Third step में हम जो ग्लोबल स्केल्स स्कोर्स हैं, ठीक है, ग्लोबली जो जितने भी स्केल्स हैं, ठीक है, अब ईच ट्रेट के लिए हमारे पास एक अलग स्केल है, ठीक है, तो जितने भी रॉ स्कोर्स हमारे पास आएंगे, ठीक है, उन तमाम स्कोर्स को हम क्या करते हैं, एवेलुएट करते हैं। फोर्थ स्टेप में evaluate the primary scales in the context of the global scales, ठीक है, अब जो ग्लोबल स्केल्स थे उस कॉन्टेक्स्ट हमने जो प्राइमरी स्केल्स जो है हमारे पास, ठीक है, जो प्राइमरी स्केल्स होते हैं उसको हमने एवेलुएट करना है, उनके स्कोर्स को जो है हमने एवेलुएट करना है फोर्थ स्टेप में। फिफ्थ पे जो है हम स्केल इंटरेक्शन को कंसीडर करते हैं कि ये जो ट्रेट है, ठीक है, ये उस ट्रेट के साथ कितना इंटरेक्ट कर रहा है, ठीक है, ये स्केल जो है वो इस ट्रेट के साथ कितना इंटरेक्ट कर रहा है, ठीक है, हम इस चीज़ को कंसीडर करते हैं, ठीक है। और लास्ट स्टेप में integrate 16 personality factor results in relation to the assessment question. और लास्ट स्टेप में हम 16 PF के जो रिजल्ट्स हैं उसको हम इंटीग्रेट कर देते हैं, मतलब कंपाइल कर देते हैं in relation to the assessment question. Means जो हमारा असेसमेंट क्वेश्चन होता है कि क्यों, मतलब जो हमने फर्स्ट स्टेप में जो कॉन्टेक्स्ट ऑफ असेसमेंट कंसीडर किया था उसके अकॉर्डिंग जो है हम 16 PF के रिजल्ट्स को इंटीग्रेट और कंपाइल करके इंटरप्रिटेशन दे देते हैं, ठीक है। So that was about the scoring and interpretation of 16 personality questionnaire. आज हमारा ये टेस्ट जो है वो कंप्लीट हुआ, जो थ्योरी थी 16 Personality Factors की वो कंप्लीट हुई। आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। If you guys have any question, अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much and अल्लाह हाफिज़।